Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, जल्द ही आपके SAT exam होने वाले हैं जो avsar app पर होंगे और आपकी सहायता के लिए आपके सिलेबस के अनुसार मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि आप SAT exam में अच्छे नंबर ला सकें और एग्ज़ाम भी अच्छी तरह से दे सकें। तो देखिए, आज का टॉपिक है हमारा पाठ 10, कर्म की जीत। पहला क्वेश्चन है, अगर दुनिया को बनाने वाले देवता ब्रह्मा है तो वर्षा के देवता, तो हमें वर्षा के देवता बताना है बच्चों। यहाँ पर चार ऑप्शन भी दिए मिलेंगे आपको और सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, फिर उसमें दिए गए चारों ऑप्शन को भी आपको ध्यान से पढ़ना है और जो भी उचित और सही आंसर लगे उस एक आंसर पर ही आपको निशान लगाना है, यानी कि क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए, इनमें चार ऑप्शन दिए गए हैं कि वर्षा के देवता पूछा गया है कौन है, शिव, विष्णु, गरुड़ या इंद्र। तो हमें बताना है। तो बताइए बच्चों, शाबाश, वर्षा के देवता को क्या बोलते हैं हम? हाँ, इंद्र है ना। तो हमारा ऑप्शन है घ, इंद्र। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, इंद्र जल बरसाने के लिए किसको आदेश देते हैं? तो बच्चों बताओ, इंद्र जल बरसाने के लिए किसको आदेश देते हैं? यहाँ ऑप्शन दिया गया है, देखो ध्यान से पढ़ो, मेघों को, खेतों को, धरती को या पशुओं को। तो इंद्र जल बरसाने के लिए मेघों को आदेश देते हैं। तो हमारा ऑप्शन है क, मेघों को। ये वाला क्वेश्चन देखो, इंद्र देवता ने मेघों को कहाँ बंद कर दिया? तो बताइए बच्चों, इंद्र देवता ने मेघों को कहाँ बंद कर दिया? यानी कि कुएं में, गुफा में, महल में या जंगल में? कहाँ किया था? शाबाश। अगर आपने लेसन को अच्छी तरह से पढ़ा है तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप बिल्कुल सही जो है इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। तो बताइए शाबाश। हाँ, महल में, वेरी गुड। तो इसका आंसर हो जाएगा ग, महल में। ये वाला क्वेश्चन है, इंद्र क्यों नाराज हो गए थे? तो बताओ, चारों ऑप्शन को आपको ध्यान से पढ़ना है। देखिए मैं बताती हूँ आपको, ये पढ़कर सुनाती हूँ। क्योंकि मेघ उनकी बात नहीं मानते थे, या क्योंकि धरती पर खेती फलती फूलती थी, या क्योंकि धरती के प्राणी उन्हें याद नहीं करते थे, या क्योंकि उनका सारा जल खत्म हो गया था। तो बताइए इंद्र क्यों नाराज हो गए थे? क्योंकि धरती के प्राणी उन्हें याद नहीं करते थे। तो ऑप्शन आएगा ग।
अब ये, अब पांचवा क्वेश्चन देखिए, वर्षा होने पर क्या होता है? तो यहाँ ऑप्शन दिए गए हैं, देखो, पशु पक्षी आनंदित होते हैं, सभी जीवों की प्यास बुझती है, धरती पर खेती फलती फूलती है, या घ उपरोक्त सभी। तो बताओ बच्चों क्या आएगा इसमें? ध्यान से पढ़ो सभी ऑप्शन। हाँ, पशु पक्षी भी आनंदित होते हैं, ये भी सही है। सभी जीवों की प्यास बुझती है, ये वाला भी ऑप्शन सही है। और ग ऑप्शन है धरती पर खेती फलती फूलती है, ये भी बात सही है, है ना। तो यहाँ इसका ऑप्शन आएगा उपरोक्त सभी। तो यहाँ घ पर हम क्लिक करेंगे। ये नहीं है बच्चों कि इसके चारों तीनों ऑप्शन सही है तो आप तीनों पर ही निशान लगा देंगे। आपको तीनों पर निशान नहीं लगाना है, आपको एक पर ही निशान लगाना है और सही आंसर होगा हमारा घ, उपरोक्त सभी। इसमें जो है वो ये सभी आ जाएंगे। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, आषाढ़, सावन, भादो ये सब हैं, क्या है बताओ? नाम सब किसके नाम है ये? देवताओं के, मेघों के, महीनों के या प्राणियों के? तो बताओ बच्चों किसके नाम है? शाबाश, महीनों के। हाँ, ये देसी महीनों के नाम है। जिस तरह से जनवरी, फरवरी, मार्च, इस तरह से हम बोल देते हैं ना, ये हिंदी में और अंग्रेजी में होते हैं। और आषाढ़, सावन, भादो ये जो है वो देसी महीनों के नाम होते हैं। तो हमारा ऑप्शन है ग, महीनों के नाम। ये वाला क्वेश्चन देखो, किसान और उसके बेटों ने पानी न बरसने पर क्या किया? जब पानी नहीं बरसा था तो बताओ क्या किया था? थक कर बैठ गए थे? नहीं। खेतों में हल चलाया, या फिर इंद्र से नाराज हो गए थे, या मेंढक को बुलाया था? बताओ शाबाश, क्या किया था उन्होंने? खेतों में हल चलाया था, उन्होंने अपनी मेहनत करना नहीं छोड़ा था, है ना। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, किसान को काम करता देख फिर किसने अपना काम करना शुरू किया? बताओ, इंद्र ने, मोर ने, मेंढकी ने या किसी ने नहीं? शाबाश, जब किसान अपना काम कर रहा था तो उसे देखकर मेंढकी ने काम करना शुरू कर दिया था। आंसर है हमारा ग। ये वाला क्वेश्चन देखो, नाइन क्वेश्चन है कि मेंढकी ने मोर की बात का क्या जवाब दिया? एक ऑप्शन है कुछ जवाब नहीं दिया, तुम अपना काम देखो, या कहा उसने कि भला मैं अपना कर्म क्यों छोड़ूं, या मोर से बात नहीं की। तो बताइए कौन सा ऑप्शन ठीक है? मेंढकी ने मोर की बात का क्या जवाब दिया था? उसने कहा था भला मैं अपना कर्म क्यों छोड़ूं, यानी कि मैं अपना काम करना क्यों छोड़ूं, है ना। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन होगा ग।
अब ये वाला क्वेश्चन देखो, मोर ने अपनी आवाज़ कैसी आवाज़ गुंजा दी? मोर ने अपनी कैसी आवाज़ गुंजा दी? टर टर किया, म्याऊं म्याऊं या बू बू या पीहू पीहू? बताओ शाबाश बच्चों, मोर की आवाज़ कैसी होती है? पीहू पीहू। तो हमारा ऑप्शन होगा घ। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, किसान, मेंढक और मोर ने अपना काम क्यों नहीं छोड़ा? तो ऑप्शन दिए गए हैं चार, क्योंकि उनका कर्म करना ही सबसे महत्वपूर्ण था, या क्योंकि वर्षा होने लगी थी, या क्योंकि आकाश में बादल घिर आए थे। और घ ऑप्शन है हमारा क्योंकि सब यानी कि अन्य लोग अपना काम कर रहे थे, इसलिए किसान, मेंढक और मोर ने अपना काम नहीं छोड़ा। बताइए क्या ऑप्शन आएगा? क आएगा, क्योंकि उनका कर्म करना ही सबसे महत्वपूर्ण था। अब ये वाला क्वेश्चन देखो कि इंद्र की आंखें कैसे खुली? मोर की बात सुनकर, किसान की बात सुनकर, मेंढक की बात सुनकर या सबकी, मोर, मेंढक, किसान की बातें सुनकर? तो बच्चों इंद्र की आंखें जो है सबकी, मोर की, मेंढक की, किसान की, सभी की बातें सुनकर खुली। ऑप्शन आएगा हमारा घ। अब आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आखिर में किसकी जीत हुई? तो देखिए बच्चों, जीत पूछा है कि इंद्र की, मेघों की, किसान की या कर्म की। तो इसका आंसर आएगा घ, मे कर्म की। जीत जो है वो कर्म की हुई, ना तो मेघों की ना इंद्र की। किसकी जीत हुई? कर्म की। ये ऑप्शन, ये वाला देखो क्वेश्चन फोर्टीन, जिस प्रकार कुरान मुसलमानों की पवित्र पुस्तक का नाम है, है ना, इसी तरह ये कहता है कि हिंदुओं की पवित्र पुस्तक का नाम पूछा है इसने कि क्या है। तो देखिए ऑप्शन है गुरु ग्रंथ साहिब, गीता, बाइबल या जैन अवेस्तो। तो बच्चों बताओ शाबाश, गीता, शाबाश, ऑप्शन हमारा आएगा ख। ये वाला क्वेश्चन देखो, जनवरी, फरवरी, मार्च ये सब अंग्रेजी में महीनों के नाम है और आषाढ़, सावन, भादो देसी महीनों के नाम है। भादो के बाद कौन सा महीना आता है बताओ शाबाश। हम्म, हाँ तो बताओ बच्चों शाबाश, कौन सा महीना आएगा? हम्म, चैत, जेठ, आश्विन या आषाढ़? हम्म, ग, शाबाश, आश्विन। अब ये वाला देखिए, गलत आवाज़ बताओ। तो बच्चों हमें यहाँ पर गलत आवाज़ बतानी है। देखो चार आवाज़ें दी गई हैं। कुत्ता भों भों करता है, है ना, और बताओ शाबाश। मोर पीहू पीहू करता है, मेंढक टरटर करता है, तोता चू चू करता है। तो बताइए कौन सी आवाज़ गलत है इसमें? शाबाश, घ, तोता चू चू, है ना, तोता चू चू नहीं करता ना, ये आवाज़ गलत है। कुत्ता तो भों भों करता है, मोर भी पीहू पीहू करता है, मेंढक टरटर करते हैं, है ना।
तो प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको अलग से और एक्स्ट्रा सम समझाऊंगी, सिखाऊंगी। तो बच्चों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।